नमश्कार निशामुदुलीका.ड.com में आपका स्वागत है हल्वा कितनी चीजों के बनाये जाते हैं सूजी का हल्वा, आटे का हल्वा, लौकी का हल्वा, गाजर का हल्वा, कदू का हल्वा लेकिन आज हम सिवई का हल्वा बनाएंगे तो आएए देखें सिवाई का हलवा बनाने के लिए हमें किन चीजों की आवश्यक्ता होगी सिवाई इन्हें बरमिसाली भी कहते हैं ये हमने एक कप ले लिए हैं घी एक टेबल स्पून काजू एक टेबल स्पून किसमिस एक टेबल स्पून और पिस्ते आठ दस ले लिए हैं इलाइची पांचे चीनी आदा कप 100 ग्राम सिवाई के हलवा के लिए सबसे पहले हम सिवाई को भूनेंगे कडाई गरम हो रही है और इसमें हम घी डाल देंगे घी गरम होने पर सिवाई डालेंगे और चलाते हुए भूनेंगे जब तक सिवाई हलकी ब्राउन ना हो जाएं इसको लगातार चलाते रहना होगा यह बर्मी सैली बिल्कुल भूनने वाली है दखिए लाइट ब्राउन हो गई है यह और अब हम गैस बंद करके इन्हें किसी प्लेट में निकाल लेते हैं सिवाई हमने प्लेट में निकाल लेए और अब हम पानी डालेंगे इसमें इसी घी में पानी डाल देंगे तो सिवाई हमारी एक कपे सिवाई का तीन मुना पानी डालेंगे यानि तीन कब पानी हम डाल देंगे और इस पानी में हलका सा मतलब उबाल आ जाए गरम हो जाए अच्छे से तब हम ये सिमई डाल देंगे तो पानी को ढख देते हैं ताकि जल्दी उबाल आ जाए पानी में ओवाल आ रही है और अब हम पानी में ये सिमई डाल देंगे अब हम गैस को दीमी कर दें और दीमी गैस पे सिमई को उपलने देते हैं तो पूरा ये अच्छे तरीके से पानी को एब्सॉर्ब कर लेंगी तो बिल्कुल ये फूल जाएंगी और पानी तो दिखाई भी नहीं देगा ये दीमी गैस पर हम ढख करके चार पाज मिट तक पकने देते हैं तब तक हम सूखी मेगमे काट के तयार कर लेते हैं तक हम सूखी मेगमे काट कर लेते हैं हम सिवाई को सिवाई काफी फूल गई है और अब हम इसमें चीनी मिला देंगे गैस थोड़ी तेज कर देंगे ये ड्राइब फूट भी डाल देते हैं किसमिशा और काजू और थोड़े से हमने रहने दिये जो उपर से डेकोरेट करने के काम में आएंगे अब भी हल्वा बनने में थोड़ा और टाइम लगेगा जब तक सिवाई सारा पानी अच्छे से एपजॉब नहीं कर लेती तब तक ये हमें और बनाना है सिवाई ने काफी हद तक पानी सोक लिया है लेकिन अभी थोड़ी देर और अभी और पानी सोकेंगी तो अभी हम इसे और पकने देते हैं थोड़ा सिवई का हल्वा देखे एकदम गाड़ा होता जा रहा है और अब यह बन चुका है तो गैस बन कर देते हैं अब हम डाल देंगे इलाइची पाउडर हल्वे के ऊपर हम ड्राइफ डाल करके सजा देंगे सिवई का साधिस्ट हल्वा तयार है ठंडा या गरम जैसा भी आप खाएंगे बहुत अच्छा लगता है तो जब भी आपका मन हो हल्वा खाएए आप सिवई का हल्वा बनाएए और अपने अनवव निशामदलिका.com पर किजिए एक बार फिर मिलते हैं निशामदलिका.com पर